Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गूगल के एक और पॉपुलर और इंपॉर्टेंट एल्गोरिदम के बारे में जिसका नाम है Google Hummingbird. गाइस दो एल्गोरिदम्स को हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। एक वीडियो में हम लोगों ने डिस्कशन किया था गूगल पांडा एल्गोरिदम के बारे में और उसके बाद हम लोगों ने समझा क्या होता है गूगल का पेंगुइन एल्गोरिदम और किस किस तरीके से वो काम करते हैं। तो गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डेडिकेटली बात करने वाले हैं Google Hummingbird एल्गोरिदम के बारे में, समझेंगे कि क्या होता है गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम, किस तरीके से काम करता है और क्या इसके फीचर्स हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करता हूँ। तो अगर हम लॉन्च डेट की बात करें कि गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम कब लॉन्च हुआ था, तो वो लॉन्च हुआ था ईयर 2013 में, यानी 11 में हमारा लॉन्च हुआ था पांडा एंड 12 में हमारा लॉन्च हुआ था पेंगुइन और उसके बाद 13 में लॉन्च हुआ था हमारा गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम। तो क्या होता है गूगल का hummingbird algorithm? Hummingbird has been cited as a complete overhaul of the core algorithm. एक कंप्लीट कोर एल्गोरिदम की तरह काम करता है गूगल का hummingbird algorithm. Hummingbird did not appear to have drastic negative impacts on the general web like Panda and Penguin. यानी जो सर्च रिजल्ट्स थे, जब पांडा इंट्रोड्यूस हुआ और पांडा के साथ जब बाद में पेंगुइन इंट्रोड्यूस हुआ, उस वक्त क्या हुआ कि बहुत ज्यादा वेब जो रिजल्ट्स है, सर्च रिजल्ट्स है, उसमें बहुत ज्यादा मैनिपुलेशन देखने को मिला, मतलब बहुत ज्यादा अप डाउन्स देखने को मिले। कुछ की रैंकिंग्स बहुत अच्छी तरीके से इंप्रूव हो गई थी और कुछ वेब पेजेस की रैंकिंग डिक्रीज हो गई थी। बट जब Hummingbird लॉन्च हुआ तो इस तरीके के बहुत ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिले कि कोई जो सर्च रिजल्ट है वो एकदम से बहुत ऊपर आ गया हो या कोई जो वेब का यूआरएल है वो एकदम से बहुत डाउन हो गया होगा। इस तरीके से कोई रैंकिंग के बहुत ज्यादा अप डाउन्स देखने को नहीं मिले। तो नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पर कि किन किन चीजों पर फर्क पड़ा Google Hummingbird की वजह से और क्या मेन रीजन था Google Hummingbird को इंट्रोड्यूस करने का, क्या प्रॉब्लम आ रही थी सर्च में, सर्च को दिखाने में गूगल को, जिसको लगा कि Hummingbird जो है एक अच्छा एल्गोरिदम की तरह काम कर सकता है। तो hummingbird algorithm works on user intent and it's a real time algorithm. एक रियल टाइम एल्गोरिदम्स की हम लोगों ने पहले ही बात करी थी, मैंने बताया था एक बार आपको कि रैंक ब्रेन एल्गोरिदम जो है वो भी एक रियल टाइम एल्गोरिदम है। उसी तरीके से Hummingbird भी रियल टाइम एल्गोरिदम है। और गाइस रियल टाइम एल्गोरिदम्स का क्या होता है कि ये सर्च रिजल्ट्स को बहुत तेजी से मैनिपुलेट करते हैं, मतलब इन एल्गोरिदम्स का सर्च रिजल्ट्स पर बहुत ज्यादा असर पड़ता है। तो रैंक ब्रेन भी रियल टाइम है, Hummingbird भी रियल टाइम है, जितना भी रिजल्ट्स प्रोसेस होके आता है वो रियल टाइम में ही प्रोसेस होता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये यूजर इंटेंट के ऊपर काम करता है। यूजर इंटेंट क्या है? क्वेरीज बहुत तरीके की हो सकती है, जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर कॉफी, मैंने केवल कॉफी कीवर्ड एक लिखा हुआ है यहाँ पर, इससे आपको क्या समझ में आता है कि मैं कॉफी शॉप्स के बारे में जानना चाहता हूँ, मैं कॉफी के बारे में जानना चाहता हूँ, या मैं कॉफी ऑनलाइन खरीदना चाह रहा हूँ। इस पर्टिकुलर एक कीवर्ड से कुछ भी क्लियर नहीं होता है। तो यहाँ पर हमें समझ में नहीं आता है कि यूजर की इंटेंट क्या है। वहीं पर अगर दूसरी क्वेरी आ जाए, जैसे मैं अगर यहाँ पर टाइप कर देता हूँ कॉफी शॉप, जो हमारा सर्च रिजल्ट है, अगर इसमें मैं कॉफी शॉप इनपुट करूंगा तो क्या आप देखेंगे कि आपको जो रिजल्ट दिखाई देगा उसमें आपको कुछ गूगल my business के रिजल्ट्स दिखाई देंगे। Remember Google my business, Google my business हमारी लोकल लिस्टिंग होती है और उसके रिजल्ट्स हमें दिखाई देंगे क्योंकि वहां पर कॉफी शॉप्स की लिस्टिंग होती है। और अगर यहाँ पर केवल हम कॉफी डालते हैं तो कॉफी का कुछ इंट्रोडक्शन टाइप का आपको शो होना शुरू हो जाएगी, कॉफी क्या होती है, यानी विकिपीडिया टाइप के आंसर्स आपको दिखने लगेंगे, ब्लॉग्स आपको दिखने लगेंगे। तो ये देखो कीवर्ड एक ही है, ये भी कॉफी है, यहाँ पर भी कॉफी है, बट यहाँ पर कीवर्ड के हिसाब से इंटेंट बदल गया कि यूजर क्या सर्च करना चाहता है। अगर मैं केवल कॉफी टाइप करूंगा तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं कॉफी शॉप्स की इंफॉर्मेशन चाहता हूं या मैं ऑनलाइन कॉफी खरीदना चाह रहा हूं, राइट। सो यहाँ पर इंटेंट अलग है, यहाँ पर ये इंटेंट अलग है। अब इस इंटेंट को गूगल को समझना है कि यूजर क्या चाहता है, उसके लिए काम में आता है हमारा गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम। तो ये मेन पर्पस था Hummingbird एल्गोरिदम का कि वो यूजर के इंटेंट को समझ सके। जैसे यहां पर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है, यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट है और यहाँ पर आपको दिख रहा है नॉलेज ग्राफ। तो नॉलेज ग्राफ के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे कि गूगल का रिजल्ट दिखाने का एक तरीका नॉलेज ग्राफ भी होता है, जिसमें वो कुछ इस तरीके से आपको रिजल्ट्स दिखाता है। तो यहाँ पर मैंने क्वेरी की थी, I am not sure कि ये आपको विजिबल है या नहीं। यहाँ पर मैंने क्वेरी करी थी सचिन तेंदुलकर, ठीक है। तो वो सचिन तेंदुलकर का जो यहाँ पर ये क्वेरी है, इसके इंटेंट के बेसिस पर यहाँ एक नॉलेज ग्राफ शो हो गया। यानी इंटरनेट से अलग अलग जगह से, विकिपीडिया वगैरह से ये एक इंफॉर्मेशन गूगल कलेक्ट करके रखता है और जब कुछ इस टाइप की क्वेरी आती है तो वो इसका इस तरीके से रिस्पॉन्ड करता है नॉलेज ग्राफ के थ्रू। तो ये जो नॉलेज ग्राफ का यहाँ पर दिखाना होता है, ये भी आता है हमारा Hummingbird एल्गोरिदम की वजह से। वो समझता है कि यूजर का इंटेंट यहाँ पर क्या है, राइट। सेकंड देखते हैं, एक तो हमारा ये चीज हो गया कि Hummingbird जो है वो नॉलेज ग्राफ को और ज्यादा एक्यूरेट बनाता है, नॉलेज ग्राफ से हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, रियल टाइम में प्रोवाइड करता है। जैसे ही आप क्वेरी करेंगे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। सेकंड देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर कि दूसरा किस पर्पस के लिए Hummingbird बहुत अच्छी तरीके से यूज होता है, वो है हमारा सिमेंटिक सर्चेस। सिमेंटिक सर्चेस, अभी इंटेंट पे ही आपको फोकस रखना है कि जो कंप्लीट Hummingbird है वो काम किसके ऊपर कर रहा है, यूजर के इंटेंट के ऊपर, यूजर क्या सर्च कर रहा है, यूजर क्या रिजल्ट जानना चाहता है, ये सारी चीजों के बारे में। तो यहां पर जैसे ही एक कीवर्ड आता है सेमेंटिक सर्च, आप देखते हो नीचे आपको एक ड्रॉप डाउन में एक सजेशन मिल जा रहा है पूरा इस तरीके से। यहाँ पर ये कि सिमेंटिक सर्च इंजन के बारे में आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, एग्जांपल्स के बारे में, Google, Elastic Search, SQL Server, API, ऐसे बहुत सारे आपको कीवर्ड्स दिख जाते हैं जिनको हम बोलते हैं सिमेंटिक सर्चेस। तो यहाँ पर गूगल बेसिकली आपकी इंटेंट को समझने की कोशिश करता है कि आपकी इंटेंट क्या है और उसके हिसाब से यहाँ पर वो आपको रिजल्ट्स डिस्प्ले करके दे रहा है। तो ये किसके किसके थ्रू हो रहा है? बेसिकली गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम यहां पर भी इन्वॉल्व है। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। यहां पर नेक्स्ट आप स्लाइड्स देख रहे हैं तो आपको लोकल सर्चेस दिख रही हैं, लोकल सर्चेस। तो लोकल सर्चेस के ऊपर बहुत बड़ा फर्क पड़ा था जब Hummingbird एल्गोरिदम इंट्रोड्यूस हुआ था, राइट। इसको और रिफाइन करते हैं आगे, आप देखेंगे, मैं अभी डिस्कशन करूंगा नेक्स्ट वीडियो में जब मैं बात करने वाला हूं आपसे गूगल के पिजन एल्गोरिदम के बारे में, तो उस वक्त भी हम लोग थोड़ा सा इसी लोकल सर्चेस की ही बात करेंगे। बट Hummingbird का रोल होता है कि वो आपके इंटेंट को समझे। जैसे आप एक कीवर्ड लेते हैं हम लोग यहाँ पर कॉफी शॉप्स, और इसके आगे जोड़ देते हैं हम लोग नियर मी। अगर ये लिख देते हैं कॉफी शॉप्स नियर मी, तो बहुत क्लियरली समझ में आ रहा है कि आपकी जो इंटेंट है वो लोकल इंटेंट है। कहने का मतलब यह है कि आप अपने आसपास कोई कॉफी शॉप्स ढूंढ रहे हैं, तो वो रिजल्ट्स आपको कहां से डिस्प्ले होगा? वो रिजल्ट्स आपको डिस्प्ले होता है यहां से। तो ये है हमारा गूगल my business की लिस्टिंग। तो यहां से ये आपको रिजल्ट्स शो हो जाते हैं। और ये जो इंटेंट थी पहचानने की कि भाई ये लोकल इंटेंट है या नहीं, अगर आप कॉफी शॉप्स केवल डालते हैं तो हो सकता है आपको इस टाइप का रिजल्ट ना दिखाई दे, मतलब ये जो हमारा गूगल my business की लिस्टिंग है ये ना दिखाई दे। क्यों? क्योंकि अभी तक गूगल को पता नहीं चला कि ये लोकल इंटेंट है या नहीं है, राइट। लेकिन जैसे ही हमने यहां पर नियर मी टाइप कर दिया, गूगल को पता चल गया कि ये लोकल इंटेंट है। और किसके थ्रू पता चला? गूगल के Hummingbird एल्गोरिदम ने काम किया। अब ये बताओ आप कि कहीं ये ऐसा तो नहीं हो रहा है कि हमारी वेबसाइट को चेक कर रहा है या कहीं बैकएंड में काम कर रहा है। ये तुरंत रियल टाइम में हुआ। जैसे हम क्वेरी टाइप करते हैं, गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम ट्रिगर होता है, उसके इंटेंट को पहचानने की कोशिश करता है, इंटेंट को पहचानने के बाद वो उसके अकॉर्डिंगली हमारा SERPs के अंदर हमें रिजल्ट्स प्रोवाइड करना शुरू कर देता है, राइट। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए हैं जिन पे गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम काम करता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कुछ और एग्जाम्पल है मेरे पास, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। जैसे यहां पर लिखा हुआ मैंने वॉइस सर्च, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एक पार्ट हम लोगों ने डिस्कस कर लिया लोकल सर्च, और उसी तरीके से वॉइस सर्च में भी गूगल का Hummingbird एल्गोरिदम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि जो वॉइस सर्च होती है वो जनरली थोड़ी सी लेंदी सर्च होती है, यानी कि एक लॉन्ग टेल कीवर्ड बनता है उससे, लॉन्ग टेल कीवर्ड, राइट, एक लेंदी सा लॉन्ग टेल कीवर्ड बनेगा। अब उस लॉन्ग टेल कीवर्ड से मीनिंग निकालनी है कि यूजर को एक्चुअली चाहिए क्या। वो एक्चुअल कीवर्ड्स को नहीं कॉपी करेगा, मतलब अगर कीवर्ड्स को कॉपी कर लेगा तो फिर वो वेबसाइट्स या वो रिजल्ट्स भी रैंक हो जाएंगे जिन्होंने कीवर्ड स्टफिंग की है। तो वो क्या करेगा, वो उसके इंटेंट को पहचानने की कोशिश करेगा कि जो आप वॉइस से बोल रहे हो वो लैंग्वेज कौन सी है, वो लैंग्वेज कौन सी है और उसके साथ उस लैंग्वेज का कौन सा इंटेंट इंप्लीमेंटेड है। तो वो वहां से इंटेंट को रीड करेगा और इंटेंट को रीड करने के बाद Hummingbird उसको फिल्टर करेगा और आपको रिजल्ट्स प्रोवाइड करने में हेल्प करेगा। तो गाइस इस तरीके से मैंने कुछ फैक्टर्स आपको बताए हैं जो कि बेसिकली रिस्पॉन्सिबल हैं, इसलिए क्योंकि वो Hummingbird एल्गोरिदम से गवर्न होते हैं, राइट। कुछ रिजल्ट्स ऐसे हैं जो Hummingbird एल्गोरिदम से गवर्न होते हैं और बिल्कुल रियल टाइम में Hummingbird का एल्गोरिदम काम करता है। अब बात कर लेते हैं कि ठीक है, एक एल्गोरिदम हो गया, हमने समझ लिया क्या है Hummingbird algorithm, लेकिन अगर हम इसके पॉजिटिव या निगेटिव एस्पेक्ट की बात करें, मतलब कुछ नुकसान है या नहीं है, तो गाइज यहां पर आप देख सकते हैं मैंने बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, with Hummingbird it's not about recovery, यानी अगर कोई नुकसान होता है तो उसकी रिकवरी हम कैसे करें। It's all about the opportunity, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मतलब देखो जिस तरीके से चीजें बदलती हैं, जिस तरीके से ट्रेंड्स बदलता है, आज टाइम आ गया है वॉइस सर्च का, और वॉइस सर्च के लिए Hummingbird क्या कर रहा है, आपको फायदा दे रहा है या नुकसान दे रहा है? तो मुझे तो लगता है कि वॉइस सर्च में Hummingbird algorithm क्या कर रहा है, आपको बेसिकली Hummingbird algorithm आपको बेसिकली फायदा ही दे रहा है, नुकसान कोई नहीं दे रहा है। तो इसमें कुछ ऐसा पेनल्टी जैसा है नहीं कि आपकी सर्च रैंकिंग्स गिर जाएंगी या बढ़ जाएंगी, Hummingbird कुछ ऐसा कर रहा है आपके लिए, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप वॉइस सर्च पे जाना चाहते हैं, वॉइस सर्च के लिए अपने पेज को या वेब पेज को जो है उसको ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, तो बेसिकली एक रिकवरी का ऑप्शन नहीं बल्कि एक अपॉर्चुनिटी का ऑप्शन आपके सामने है। तो गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा कि Hummingbird algorithm किस तरीके से काम करता है, किन फैक्टर्स के ऊपर काम करता है और एसईओ के पॉइंट ऑफ व्यू से कहां कहां Hummingbird यूज हो रहा है। So thank you guys once again for watching this video and providing us love and support.